नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी 2024 में अपनी पीएफ की केवाईसी करना चाहते हैं ना, मतलब अपने पीएफ में अपना Aadhaar card plus bank account plus PAN card link करना चाहते हैं, यानी जोड़ना चाहते हैं ना, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। जी हाँ, यकीन मानिए एक ही वीडियो आप सभी पीएफ मेंबर्स के लिए काफी होने वाली है अपनी पीएफ की कंप्लीट केवाईसी करने के लिए। आपको और कोई दूसरी वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जी हाँ, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप सभी पीएफ मेंबर्स को बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से 2024 में अपनी पीएफ की केवाईसी कर सकते हो, वो भी घर बैठे अपने मोबाइल फोन से केवल दो मिनटों के अंदर। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, सब कुछ आप घर बैठे अपने मोबाइल फोन से ही कर सकते हैं। ठीक है, अब एक बहुत ही जरूरी चीज मैं आप सभी पीएफ मेंबर्स को बता दूं कि आगे मैं आप लोगों को पीएफ केवाईसी करने से रिलेटेड एक बहुत ही जरूरी चीज बताने वाला हूं, जो कि सभी पीएफ मेंबर्स को अपनी पीएफ की केवाईसी करने से पहले पता होनी ही चाहिए। आपकी मर्जी, आप उसे भी देख सकते हैं, या फिर जिन लोगों को डायरेक्ट पीएफ केवाईसी करने का प्रोसेस जानना है कि पीएफ की केवाईसी करते कहते हैं, तो आपको स्क्रीन पे एक टाइमर दिख रहा होगा, आप वहां तक वीडियो को स्किप करके यानी आगे बढ़ा के भी देख सकते हैं, आपको डायरेक्ट प्रोसेस पता चल जाएगा। अभी मैं आप लोगों को जरूरी चीज क्या है वो मैं बता देता हूं पीएफ केवाईसी से रिलेटेड। ठीक है, तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि पीएफ की केवाईसी का मतलब क्या होता है, मतलब पीएफ की केवाईसी करना कहते किसे हैं, ये तो बहुत जरूरी है ना, तो ध्यान से सुनिए। अपने पीएफ से अपना Aadhaar card plus bank account plus PAN card को लिंक करने को यानी जोड़ने को ही पीएफ की केवाईसी करना कहा जाता है। समझ आ गया आप लोगों को बहुत ही सिंपल वर्डों में, ठीक है ना। पीएफ की पीएफ की केवाईसी करना किसे कहा जाता है ये समझा दिया। अब दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि आप बिना पीएफ की केवाईसी करे अपने पीएफ का पैसा निकाल ही नहीं पाओगे। जी हाँ, अगर आपकी पीएफ में आपकी केवाईसी नहीं हुई ना तो आप अपने पीएफ का पैसा नहीं निकाल पाओगे। क्यों नहीं निकाल पाओगे? ध्यान से सुनिए, जब आपके पीएफ में आपका बैंक अकाउंट लिंक ही नहीं होगा, ऐड ही नहीं होगा, तो पैसा किस में निकालोगे भैया? बैंक में ही तो पैसा निकालोगे ना। तो समझ आ गया, पीएफ की बैंक की केवाईसी करे बिना आप पीएफ का पैसा भी नहीं निकाल पाओगे। ठीक है, तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और आप लोगों को पीएफ केवाईसी करने के 2024 के बिल्कुल लेटेस्ट और नए तरीके के बारे में बताते
तो इस वक्त आप लोग देख सकते हो हम लोग पीएफ यानी EPFO की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आप लोग को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे आप क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ जाओगे। ठीक है, अब आपको उसके बाद करना क्या है, सिंपली आपको सिंपली नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं निशान लगाता हूँ, यहाँ पर आपको यूएन नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पासवर्ड डालने का और यहाँ कैप्चा डालने का। ठीक है ना, तो चलिए फटाफट मैं यहाँ पर अपना सिंपली यूएन पासवर्ड कैप्चा सब कुछ डाल के फटाफट आप लोग को दिखा देता हूँ, ताकि सब कुछ आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से मैं समझा पाऊँ और सब कुछ आपको अच्छी तरीके से समझ आ जा पाए। ठीक है ना, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो पूरी डिटेल्स है मैंने यहाँ पर फिल कर दी है। अब हमें सिंपली यहाँ पर नीचे साइन इन का ऑप्शन मिल जाएगा, आप देख सकते हैं मैंने निशान लगा दिया। आपको सिंपली साइन इन पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो साइन इन पे क्लिक करते ही हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो चुका है, जो कि पहले नहीं आता था। ये पीएफ का एक नया अपडेट है कि जितनी बार आप यहाँ पर लॉगिन करोगे उतनी बार आपके आधार से लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। ठीक है, तो आपको सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जिसका नाम है login second factor factor authentication, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जा चुका है। ठीक है, तो चलिए फटाफट मैं यहाँ पर सिंपली ओटीपी फिल कर देता हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलता हूँ।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ओटीपी है वो मैंने सिंपली यहाँ फिल कर दिया। अब हमें सिंपली यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। आप देख सकते हैं सबमिट पे क्लिक करते ही हमारे सामने हम वेबसाइट में लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पर एक अलर्ट आएगा, अलर्ट को हम सिंपली यहाँ पर कट कर देंगे, ठीक है, कट कर देता हूँ, आप लोग देख सकते हो। अब अलर्ट कट करते ही भैया अब देखो पूरी वीडियो का जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है ना, जरूरी पार्ट है, मतलब वीडियो की जान, वो यहाँ पर है, आपको बिल्कुल ध्यान से सुनना है। अब आपको सबसे पहले यहाँ पर ये पांच ऑप्शन मिल जाते हैं, आप देख सकते हैं। पहला होम का, दूसरा व्यू का, तीसरा मैनेज का, चौथा अकाउंट का, पांचवा ऑनलाइन सर्विसेज का। तो हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, हमें अपनी पीएफ की केवाईसी करनी है। पीएफ का पैसा निकालने के लिए पीएफ की केवाईसी मतलब पीएफ में अपनी तीन चीज़ें लिंक करनी है। तीन चीज़ें क्या लिंक करनी है, पहला तो आधार, ठीक है, दूसरा बैंक, ठीक है, और तीसरा पैन। जी हाँ, आधार, बैंक, पैन हमें लिंक करना है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपको सिंपली यहाँ पर तीसरा ऑप्शन मैनेज पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। अब बहुत से लोग कहते हैं कि ये जो पांच ऑप्शन आ रहे हैं ना मेरी स्क्रीन पर, ये हमारे मोबाइल में नहीं आते, तो आप प्लीज़ अपने मोबाइल को डेस्कटॉप मोड में डाल के लैंडस्केप मोड में डालिए, जैसे हम वीडियोज़ वगैरह देखते हैं ना वैसे, ठीक है। तो हमें सिंपली यहाँ पर मैनेज पे क्लिक करना है। मैनेज पे क्लिक करते ही दोबारा पाँच ऑप्शन आएंगे, हमें सिंपली तीसरे ऑप्शन केवाईसी पे क्लिक कर देना है। भाई वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन मैं आपको बिल्कुल अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। केवाईसी पे क्लिक कर देना है और आप लोग देख सकते हो केवाईसी पे क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर ऊपर क्लियरली लिखा हुआ है note an Aadhaar OTP will be sent your Aadhaar link mobile number, मतलब कि आपके आधार कार्ड के लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा जब भी आप केवाईसी करोगे, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए ऑप्शन मिल गया ऐड केवाईसी का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे तीन ऑप्शन मिला है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए क्या लिखा हुआ है, click on KYC document to add, मतलब कि आप अपने पीएफ में क्या ऐड करना चाहते हो। बैंक ऐड करना चाहते हो तो बैंक पे क्लिक करो, पैन ऐड करना चाहते हो तो पैन पे क्लिक करो, पासपोर्ट ऐड करना चाहते हो तो पासपोर्ट पे क्लिक करो, ठीक है। पासपोर्ट के बारे में बताऊंगा। और हाँ, आप बहुत लोग कहेंगे कि आधार कार्ड के बारे में, तो आधार कार्ड कैसे लिंक करना है ये मैं आप लोगों को भी वीडियो के लास्ट में जरूर बताऊंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। तो हम सिंपली यहाँ पर बैंक लिंक करते हैं, हमें बैंक पे क्लिक कर देना है, ठीक है। बैंक पे क्लिक कर देता हूँ। बैंक पे क्लिक करते ही आप नीचे आ सकते, नीचे आप देख सकते हो एक नया पेज आ चुका है, आ, क्या है, बैंक डिटेल का, ठीक है। जो भी आपका नाम है यहाँ पर बैंक में वो आपका यहाँ पर आ चुका है, आप देख सकते हो नाम आ चुका है। तो आपको बैंक केवाईसी कैसे करनी है, बहुत सिंपल है, ध्यान से समझिए। यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है, ठीक है। दोबारा यहाँ पर कंफर्म बैंक अकाउंट नंबर डालना है, मतलब जो बैंक अकाउंट नंबर डाला वो यहाँ कंफर्म करना है। उसके बाद यहाँ पर बैंक आईएफएससी डालनी है, ठीक है। और तो चलिए फटाफट मैं यहाँ पर सारी डिटेल्स फिल कर देता हूँ ना, ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। आप देख सकते हो जो डिटेल्स मैंने फिल कर दी है, डिटेल्स फिल करते ही हमारे सामने जैसे मैं आईएफएससी कोड फिल करेंगे ना, यहाँ पे यहाँ पे एक नया ऑप्शन आएगा वेरीफाई आईएफएससी का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आईएफएससी वेरीफाइड हो गया। आपने गलत डाला होगा तो वेरीफाई नहीं होगा, आपको सिंपली ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते ही आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको एक एक्सेंट मिल जाएगा, यानी बॉक्स मिल जाएगा, इस पर आपको टिक कर देना है, यानी क्लिक कर देना है। मैंने टिक कर दिया। टिक करते ही आपको सिंपली यहाँ पर सेव पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। सेव पे क्लिक करते ही यहाँ पर लोडिंग हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं। आपको थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है, थोड़ा सा वेट करिए। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सबमिट पे क्लिक करते ही हमारे सामने नया पेज ओपन हो चुका है, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमारी सारी डिटेल्स आ गई हैं। अब आपके सिंपली जो भी आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पे था उस पर ओटीपी चला गया, वो ओटीपी फिल करके आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। सबमिट पे क्लिक करते ही होता क्या है मैं आप लोग को भी बताता हूँ, बिल्कुल अच्छी तरीके से समझाता हूँ, ठीक है ना।
अब देखिए सबमिट पे क्लिक करते ही आप दोबारा यहाँ पर आ जाओगे इस पेज पे। अब देखिए जैसे ही आप केवाईसी सबमिट करते हो ना तो वो दो स्टेप्स में जाती है। स्टेप्स में कैसे, मतलब कि देखिए पहले तो उसे बैंक वेरीफाई करता है, मतलब वेरीफाई क्या करता है कि आपका भैया जो नाम है, ठीक है, जो डेट ऑफ बर्थ है, जो अकाउंट नंबर है, वो सब मैच हो रहा है आपके नाम से नहीं हो रहा, तो पहले बैंक वेरीफाई करता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर नीचे आओगे ना तो यहाँ पर ऑप्शन है केवाईसी पेंडिंग फॉर अप्रूवल का। तो यहाँ पर अभी नो रिकॉर्ड फाउंड दिखा रहा है, मैंने आपको दिखाने के लिए ही किया था बस। तो जैसे ही आप रिक्वेस्ट डालोगे ना तो यहाँ पर नो रिकॉर्ड फाउंड की जगह यहाँ पर जो आपने केवाईसी डाली थी, यहाँ केवाईसी पेंडिंग फॉर अप्रूवल में आ जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर दो स्टेप कैसे होता है कि पहला मैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ। पहले तो केवाईसी वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस में रहेगी। वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस मतलब कि आपके बैंक के पास रहेगी, बैंक आपकी डिटेल वेरीफाई कर रहा होगा, नाम, डेट ऑफ बर्थ ये सब चेक कर रहा होगा। समझ आ गया, ये हो गया एक स्टेप। दूसरा, फिर मैं दूसरा भी स्क्रीनशॉट लगा दे रहा हूँ। केवाईसी यहाँ पर पेंडिंग विद एम्प्लॉयर में चली जाएगी, मतलब कि आपकी कंपनी के पास रिक्वेस्ट चली जाएगी कि भैया इस केवाईसी को आप फटाफट अप्रूवल कर दीजिए। तो यहाँ पर लिखा रहेगा स्टेटस में pending with employer for digital signature. समझ आ गया आप लोगों को, मतलब कि दो स्टेप्स में होती है, पहले वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस, फिर पेंडिंग विद एम्प्लॉयर। कुल मिला के जो केवाईसी है वो आपकी कंपनी अप्रूवल करती है बैंक की। समझ आ गया ना। जो लोग ऐसा कहते हैं बैंक की केवाईसी अप्रूव नहीं हो रही तो कंपनी अप्रूवल करती है, ठीक है। तो मैंने आपको बैंक अप्रूवल के बारे में अच्छे से बता दिया। अब बात कर लेते हैं पैन अप्रूवल में। तो आपको सिंपली पैन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। पैन पे क्लिक कर दिया। पैन पे क्लिक करने के बाद सेम सेम प्रोसेस, यहाँ पर नाम, यहाँ पे पैन का नंबर डालना है और सिंपली नीचे की तरफ आना है, ठीक है। इतना तो आप समझ ही गए। एक्शन पे क्लिक कर देना है, सेव पे क्लिक कर देना है, आधार ओटीपी डाल देना है। सेम ये केवाईसी भी आपकी यहाँ पर पेंडिंग फॉर अप्रूवल में चली जाएगी, ठीक है। और जैसे ही ये केवाईसी अप्रूव हो जाएगी तो ये ऊपर आ जाएगी केवाईसी डन में। समझ आ गया आप लोगों को। तो मैंने आपको क्या क्या लिंक करना बता दिया, पैन लिंक करना बता दिया, आधार लिंक करना बता दिया। अब बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं, सर ये पासपोर्ट लिंक करना जरूरी है क्या, हमारे पास तो पासपोर्ट नहीं है, क्या हम बिना पासपोर्ट के अपना पीएफ नहीं निकाल पाएंगे? तो मैं आपको बता दूं कि पासपोर्ट लिंक करना जरूरी नहीं है, और मेरी माने तो हो भी तो भी मत करो, कोई फायदा नहीं है, ठीक है ना। मतलब कि पासपोर्ट लिंक मतलब रेड फ्लैग, कोई जरूरत नहीं है पासपोर्ट लिंक करने की। समझ आ गया ना आप लोग को। अब बात करते हैं भैया जिनके लिए लोग रुके थे, आधार कार्ड लिंक कैसे करना है, कैसे करना है आधार कार्ड लिंक। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, पीएफ का अभी बहुत ही मतलब एक डेढ़ साल पहले एक नया अपडेट आया था कि अगर आपको अपने पीएफ में आधार कार्ड लिंक करना है ना तो उसके लिए आपको अपनी कंपनी से कांटेक्ट करना पड़ेगा, यानी एम्प्लॉयर से कांटेक्ट करना पड़ेगा। आप खुद आधार कार्ड लिंक नहीं कर सकते हो, ठीक है ना, खुद आप आधार कार्ड लिंक नहीं कर सकते हो, तो उसके लिए आपको अपनी कंपनी से कांटेक्ट करना ही पड़ेगा। और बाकी जिन लोगों की पीएफ की केवाईसी अप्रूवल नहीं हो रही है, जो लोग अप्रूवल नहीं कर पा रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन्हें एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वो शिकायत लगा के अप्रूव करवा सकते हैं। साठ से सत्तर परसेंट चांसेस है कि अप्रूव हो जाए। तो पीएफ की केवाईसी करने का पूरा का पूरा कंप्लीट तरीका मैंने आप लोगों को इस वीडियो में 2023 का, आप यूँ कह सकते हो 2024 का लेटेस्ट प्रोसेस बता दिया। अगर आपके मन में कोई डाउट, क्वेरी, क्वेश्चन हो, आपको कुछ समझ ना आया हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके जरूर पूछे। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।